हेलो बच्चों, welcome to my channel Aroma journal. अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके नीचे ब्लू हार्ट दे दीजिएगा। इतना तो आप कर ही सकते हो। आज हम आपके पाठ्य पुस्तक वितान क्लास फिफ्थ का यूनिट वन का पहला चैप्टर जो कि कविता है, इस कविता का नाम है ये पल जाते यहीं ठहर। तो ये कविता बेसिकली कवि का बचपन के ऊपर आधारित है। किस तरह से वो अपना बचपन के दिन बहुत ही सुहाने दिन कहा है। बचपन के दिन कभी नहीं लौट के आते हैं, उन्हें पता है। फिर भी वो कहते हैं कि काश वो पल वहीं रुक जाता तो फिर से मैं दोबारा जाके बचपन जी लेता। तो बचपन का दिन जो होता है बहुत ही सुहाना समय होता है। जब वो बीत जाता है ना, तब हमें उसका एहसास होता है कि काश वो पल वहीं रुक जाता तो फिर हमसे हम फिर जाके वही बचपन जी लेते हैं। तो ये छोटे छोटे जो क्षण हैं, वो जो छोटे छोटे से समय है, हमारे लिए बहुत अनमोल यादगार के तरह हमारे ज़िंदगी में रह जाते हैं, उसका छाप छोड़ जाते हैं। तो चलिए हम भी देखते हैं कौन-कौन से पल को कवि कविता में कवि ने ठहरने को कहा है। पर्वत झरना नदी नहर जीवन जाते यहीं ठहर। कवि कहते हैं कि पर्वत झरना नदी नहर के तरह हमारा जीवन भी गतिशील और परिवर्तनशील होता है। जैसा नदी अपना जब बारिश का दिन होती है तो अपना रास्ता बदला बदल देती है। पर्वत भी जब बारिश का दिन होता है तो वो बारिश के वजह से उसके ऊपर जो मिट्टी पड़ी रहती है, पौधे उगने उग जाते हैं और बहुत ही खूबसूरत बन जाता है। जब गर्मी का मौसम आता है तो वो पौधे मर जाते हैं, तो उसका भी एक अलग सा दृश्य हो जाता है। कभी-कभी पहाड़ को तोड़ के हम लोग छोटा बना देते हैं, कभी कोई नदी भी अपना रास्ता बदलती। इसी तरह से हमारा जीवन भी गतिशील होता है और परिवर्तनशील होता है। जैसे आप आज बचपन में बच्चे हो, कल जाके थोड़ा बड़े हो गए, फिर थोड़ा बड़े हो गए और हम ज़िंदगी के लास्ट पड़ाव बुढ़ापा तक जाके पहुंच जाते हैं। तो कभी कहती कि काश ये जीवन यहीं ठहर जाता, काश ये बचपन यहीं ठहर जाता तो मैं फिर से ये जी लेता। कभी तितलियों के संग उड़ना, बुलबुल जैसे गाना। कभी कहते हैं जब मैं छोटा था मैं तितलियों के संग उड़ता था। इसके मतलब ये नहीं कि उसका पंख लेखक कहते हैं, लेकिन वो एक अनुमान करते थे कि वो एक कल्पना करते थे कि वो तितलियों के साथ उड़ते हैं। जब तितली आके उनके पास बैठती थी तो वो तितली को लेखक पकड़ना चाहते थे। जब उसे पकड़ने की कोशिश करते थे तो तितली उड़ के भाग जाती थी। तो, तो लेखक भी सोचते थे कि मेरे अंदर भी पंख लग गया है, मैं उसका पीछा कर रहा हूँ। और बुलबुल जैसे गाना, बुलबुल एक बहुत ही प्यारी सी चिड़िया होती है, उसका जो आवाज़ बहुत ही मीठा होता है। तो लेखक भी कहते हैं मेरी आवाज़ भी उतनी ही मीठी, उतनी ही प्यारी थी, मैं भी बुलबुल की तरह गा गा के इधर उधर घूमता था। कभी फुदकती गौरियों से घुल मिल कर बतियाना। कभी कहते हैं फुदकती गौरिया, गौरी यानी स्पैरो, स्पैरो आपने देखा होगा, छोटी सी चिड़िया, वो फुदक फुदक के कूदती रहेगी, उड़ उड़ेगी तो ज़रूर उड़ेगी, लेकिन जब वो ज़मीन पे बैठेगी तो फुदक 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 करके उड़ती रहेगी और चलती रहेगी फुदक पर। तो लेखक भी कहते हैं मैं भी उसी स्पैरो की तरह फुदक फुदक के चलता था और उससे मैं घंटों बातें कहा करता था। मेरे अपने अंदर जो भी बातें आती थी, मेरे अंदर जो भी मैं अपने कल्पना करता था, वो कल्पना मैं उसे बताता था, जब बताता था वो सुनती थी और मुझे बहुत अच्छा लगता था।
लग जाते पैरों में पर।
ये पल जाते यहीं ठहर। लेखक कहते हैं काश मेरे पैरों में पर लग जाते तो मैं क्या करता, उड़ के पूरा दुनिया घूमता, पूरा दुनिया देखता, कितनी सुंदर दुनिया इस ऊपर वाले ने बनाया है। और तो काश मैं ये पल रुक जाता तो मैं फिर से जाके वही चिड़िया के साथ बातें करता, मैं तितलियों के संग उड़ता, बहुत सारी चीज़ें वो करने को फिर से उनका दिल करता है। और कहते हैं कि काश ये पल रुक जाता तो मैं उस पल में जाता और जो जो मैंने किया था बचपन में फिर से मैं उसे दोहरा सकता। कभी पतंग लूटने को हुदंगड़ी दौड़ लगाना। कभी कहते पतंग जब टूट जाती थी, जब हम सारे बच्चे मिलकर पतंग खेलते थे, पतंगबाजी करते थे, तो कभी-कभी किसी की पतंग टूट जाती तो पतंग हवा जिधर बहती पतंग भी उधर ही चली जाती थी। तो हम लोग क्या करते थे, वो जो टूटी हुई पतंग पाने के लिए इतना ज़ोर से दौड़ते थे कि नीचे कुछ भी आए हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, हम सिर्फ पतंग किस तरह से पाएंगे और उस पतंग की कैसे हम मालिक बनेंगे, इस तरह से हम दौड़ लगा के वो पतंग को अपने कब्ज़े में करते थे। आंधी में लुक छिप कर बगिया से आम चुराना। जब आंधी होती थी, जब हवा तूफान होती थी, बच्चों जब गर्मी का मौसम होता है ना तो अचानक बारिश आ जाती है। ज़्यादा जब गर्मी होती है तो अचानक धूल आंधी से, हवा तूफान से, हवा तूफान होके आंधी आती है। उस आंधी का सहारा लेके लेखक क्या करते थे ना, बगीचे में जाके आम चुराया करते थे और उसे लाके खाया करते थे। उसका जो मज़ा होता था वो फिर से वो, वो मज़ा लेखक फिर से बचपन में जाके जीना चाहते हैं। मगर लकड़ सुंधवा का डर भाते क्षण यहीं ठहर, भाते क्षण यहीं ठहर। लेकिन कभी कभार जब मैं बगीचा में जाता तो कभी छोटी सी आहट आती तो मुझे ऐसा लगता कहीं लकड़बग्घा यानी फॉक्स आ गया क्या, मुझे काट लेगा, मुझे अगर काट लेगा तो बहुत सारे इंजेक्शन देना पड़ेगा, बहुत सारे दवा खाना पड़ेगा। इसी डर से मैं क्या करता तो आधे रास्ते में वापस आ जाता। काश अब मैं बड़ा हो गया हूँ तो जान गया हूँ कि लकड़बग्घा वो अभी नहीं आएगा। तो फिर सोचते हैं कि लेखक काश वो पल रुक जाता तो मैं फिर से पतंगबाजी करता, फिर से मैं आम चुराता, फिर से मैं तितलियों के पीछे भागता, फिर से मैं स्पेरो से बात करता। इस सारी चीज़ मैं करने के लिए आज मैं बहुत उतावला हूँ और कहता हूँ काश वो पल रुक जाता और मैं उस पल को दोबारा जी लेता। चलिए आगे बढ़ते हैं। जानबूझकर भीग भीग बारिश में खूब नहाना। लेखक कहते हैं कि मैं जानबूझकर जब बारिश गिरता तो मैं भीग जाता और उसमें नहाना मुझे बहुत अच्छा लगता था। ऐसा लगता मैं एक ऐसे लोक में चला गया हूँ जहाँ सिर्फ बारिश की बूंदों मेरे बदन में गिरती है और मैं उसका आनंद बयान नहीं कर सकता। इसलिए मैं क्या करता था, जब भी बारिश गिरता तो उसका मौका ढूंढ के मैं बारिश में भीग के नहा लेता था। इधर उछलना उधर फिसलना, बस्ता लेके गिर जाना। लेखक कहते हैं जब बारिश होता था, जब मैं भीग जाता था तो मैं कभी कभार मैं जब स्कूल से आता था तब बारिश होता था, तब तो मेरी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता था। मैं क्या करता था, जो मेरा जो बस्ता रहता था, स्कूल का बस्ता, स्कूल का जो बैग रहता था, उसे लेकर मैं इधर से कूदता था, उधर से कूदता था, इधर छलांग लगाता था, उधर छलांग लगाते वक्त मैं नीचे फिसल जाता था और मैं बस्ते के साथ नीचे गिर जाता था। इस वजह से मेरे बस्ते पर सारा कीचड़ और पानी लग जाता था। बरसे मेघा छर छर बरसात के दिन यहीं ठहर। कभी कहते हैं आसमान में जो बादल होता है बरसता है, कब कैसा बरसता है, छर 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 होके बरसता है। और बरसात के दिन काश यहीं रुक जाते तो मैं फिर से वो पल जाके जी जाता, फिर से वो पल मैं महसूस करना चाहता हूँ, मैं वहीं उछल कूद करना चाहता हूँ, फिर से बस्ता लेके स्कूल जाना चाहता हूँ, वापस आने वक्त जानबूझ के मैं फिसलना चाहता हूँ। वो जो कवि ने बचपन में किए थे फिर से वो वो पल कभी जीना चाहते हैं और उस पल को काश वो कहते हैं ठहर जाता। ताल तलिया में कागज़ की नैया को तैराना। ताल तलिया यानी छोटे बड़े तालाब। बच्चों पहले ना क्या होता था, कच्ची मिट्टी का रास्ता हुआ करता था, आजकल सीमेंट का रास्ता है, पहले कच्ची मिट्टी का रास्ता हुआ करता था। इस वजह से साइकिल, बड़े बड़े ट्रक अगर जाते तो वो जगह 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 खड्डा हो जाता था, तो बच्चों के लिए वो छोटे बड़े तालाब बन जाते थे। तो बच्चे क्या करते थे, अपने जो नोटबुक फाड़ते थे या वेस्ट कागज़ अगर घर में रहा तो उसे ले जाके कागज़ की नाव बना के उसको तैराते थे और उस नाव के साथ कंपटीशन भी करते थे, कौन किसका नाव पहले जाके पहुंचेगा। ये और बहुत सारे बच्चे नाव बना के खेलते थे। वो जो पल जो था लेखक के लिए बहुत ही सुनहरा पल था। लेखक कहते हैं कि काश वो पल मुझे वापस मिल जाता।
कुत्ते बिल्ली बछड़ों को ललकार कर खूब दौड़ना, कुत्ते बिल्ली बछड़ों की आवाज़ करके उन्हें चिढ़ाना और जब वो मेरे मुझे पकड़ने आने की कोशिश करेंगे तो मैं खूब दौड़ के भाग जाता था। जैसे अगर बिल्ली को देखा तो बिल्ली की आवाज़ निकाली मियाऊँ कर कर, जब कुत्ते की आवाज़ कुत्ते को देखा तो भौ भौ करके उसे चिढ़ाया, बछड़े को देखा तो अम्भा करके बुलाया। जब वो चिढ़ जाते थे, वो मुझे पकड़ने की कोशिश करते तो मैं क्या करता था ना, दौड़ ज़ोर से अपना दम लगा के दौड़ता था। मेंढक बन करते टर टर, रट्टू बनावा यहीं ठहर। तो लेखक कहते हैं कि जब बारिश होता तो मेंढक ज़मीन पे आते और वो आवाज़ करते टर टर करके। मैं भी क्या करता तो उनकी आवाज़ निकालता और उनको उनको मेरे पास बुलाने की कोशिश करता। इसी तरह से लेखक कहते हैं कि ये जो बचपन था मेरा बहुत ही सुहाना था बचपन, जो बचपन में फिर से आज जीना चाहता हूँ। मैं जब बड़ा हो गया तो दुनिया की बहुत सारी मुश्किल मेरे पास है, बहुत सारी मुश्किलों का मुझे सामना करना पड़ता है, तो मैं इस इससे मैं थोड़ा सा ब्रेक चाहता हूँ। काश वो पल मुझे वापस मिल जाता तो फिर से वो पल को मैं जाके जी लेता। भी रूठना टॉफ़ी बिस्किट के खातिर रिरियाना। तो कभी कभी कहते हैं कभी कभी मैं रूठ जाता तो मेरी मम्मी मेरी दादी आके मुझे बिस्किट और चॉकलेट दे के मनाते थे। जब बिस्किट चॉकलेट मुझे ज़्यादा चाहिए तो, तो मैं ज़िद करता कि मुझे और चाहिए और चाहिए। तो कभी कभी मम्मी भी दादी गुस्सा हो जाती तो कभी कभी प्यार से मुझे दे देती। वो पल भी मेरे लिए बहुत अनमोल था। माँ की मीठी डांट सुनना और कभी गुस्साना। लेखक कहते कभी कभी मैं गलत काम कर देता या कभी कोई चीज़ को ज़िद करता तो माँ मुझे खूब डांटती, लेकिन माँ का वो जो डांट में भी बहुत ही प्यारा डांट हुआ करता था और उसके अंदर भी बहुत सारा प्यार छुपा होता। मुझे मेरी माँ डांटती तो थी, फिर अगले ही पल मुझे बहुत सारे टॉफ़ी, बहुत सारे ऐसे चीज़ें दे दे के मुझे दिल खुश करा देती और मुझे अपने गले से लगा लेती। मुझे हर वो चीज़ करने की कोशिश करती कि मैं मान जाऊँ, इसीलिए वो अपना पूरा दम लगाती कि मुझे मनाने के लिए। वो जो सुनहरे पल काश मुझे वापस मिल जाते तो मैं फिर से वो जी लेता। लगे दूध ज्यों रखा जहर, नखराली क्षण यहीं ठहर। और कभी कभी माँ जब दूध, माँ या दादी कभी दूध ला के देते तो ग्लास में दूध ला के देते तो मुझे ऐसा लगता कि बाप रे बाप ये तो एक जहर है, लेकिन मुझे पीना अच्छा नहीं लगता था। तो मेरी दादी और मेरी माँ मुझे दूध पीने से मेरी बॉडी में क्या फ़ायदा होगा, मैं नहीं दूध पीने से मेरी बॉडी में क्या नुकसान होगा वो बताती थी। कभी कभार मुझे चॉकलेट बिस्किट दे के कहती थी अगर तुम दूध ख़त्म कर दोगे तो मैं तुम्हें ये चॉकलेट या बिस्किट दूंगा या तुम्हें कहीं घुमाने लेके जाऊंगी। ये सब बात करके मुझे क्या करती थी, दूध पिलाती थी। काश वो पल मुझे वापस मिल जाते तो फिर से मैं वो पल जी लेता। कवि का यही बार बार कहते हैं कि काश वो पल मिल जाता तो मैं इस पल को जी लेते।
दादी माँ से जिद करके नियमित कथा कहानी सुनना। राजा रानी परी लोग के अनगिनत किस्से बुनना।
दादी माँ से हर रोज़ मेरा एक नियम हो गया था कि मैं हर रोज़ अपनी पढ़ाई ख़त्म करने के बाद मैं दादी माँ के पास जाके कहानी सुनता था। और कौन कौन सी कहानी सुनता था ना, राजा रानी की, परी लोग की कहानी सुनता था और मेरी अपनी कल्पनाओं की दुनिया बनाता था। उस कल्पना की दुनिया में मैं भी शामिल होता था। उस कल्पना की दुनिया में मुझे इतना पसंद आता था कि मैं उसे ज़िंदगी भर उस कल्पना की दुनिया में रहना चाहता था। लेकिन ऐसा नहीं होता है, जीवन परिवर्तनशील होता है। तो फिर मेरा वो जो कल्पना वहीं ख़त्म हो गई। काश वो पल ठहर जाता तो मैं उस कल्पना की दुनिया में वापस चला जाता, फिर से मैं वो पल जी लेता।
खरेशा भागता पहर, रुक जाता थम जाता यहीं ठहर।
कभी कहते हैं कि खरगोश की तरह वो पल मेरा बचपन का पल बीत गया है। काश ये पल वापस आ जाता, काश वो पल धीरे चलता, लेकिन ये पल ऐसा नहीं हो सकता। ये खरगोश की तरह ही ये पल भागता है, की तरह ये गतिशील होता है, पर पर्वतों की तरह ये परिवर्तनशील होता है। इसीलिए ये जो बचपन का जो पल है ये वापस मुझे कभी नहीं मिलता। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि काश वो पल रुक जाता तो मैं उस पल में जाके दोबारा जी जी लेता। तो बच्चों, ये जो कविता कवि ने बताया है ये आप लोगों के लिए बताया है, क्योंकि वो आपकी दुनिया से पहले वो बिलोंग करते थे, हम लोग भी आपकी दुनिया से आपकी दुनिया से बिलोंग करते थे। लेकिन खरगोश की तरह हम लोग की दुनिया भी अब बड़ी हो गई है, हम भी अब बड़े हो गए हैं, बहुत सारा काम में, में हम लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं। लेकिन बच्चों, आपके लिए जो ये पल है, आप कोशिश करोगे ये पल को बहुत ही यादगार, बहुत ही सुनहरा पल बनाने के लिए। जब भी आपको वक्त मिलता, थोड़ा मोबाइल और जो टीवी से दूर हट के आप अपने दादी से जाके पूछो उनका बचपन कैसा बीता था, आपके पिताजी का माताजी का बचपन कैसे बीता था, आप लोग का बचपन और उनके बचपन में क्या अंतर है, ये सब कुछ जानने की कोशिश करो। दादी माँ से जाके ज़िद करो कि वो राजा रानी की कहानी बोलें, कुछ ऐसा किस्सा बताएं उनके बचपन का जो आपको उन उसमें से सीख मिले। ये सब करके आप उनके साथ समय बिताओ, ताकि जब आप भी बड़े हो जाओगे तो ये पल आपके पास एक यादगार पल होके रह जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, तो इसी के साथ ये कविता यहीं समाप्त होता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये कविता बहुत अच्छी लगी। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट नई वीडियो के साथ फिर से मैं आप सबसे मुलाकात करूँगी। Thank you.
Subscribe to my channel Aroma Journal and see you in the next video.